Daisy Shah एक भारतीय अभिनेत्री, मॉडल और डांसर है जो मुख्य रूप से कन्नड़ा और बॉलीवुड फिल्मों में काम करती है। वह जय हो, हेट स्टोरी थ्री और रेस थ्री जैसी फिल्मों में काम करने के लिए जानी जाती है। डेजी शाह का जन्म शनिवार 25 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी को मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ था। उसकी राशि कन्या है। उन्होंने मुंबई, महाराष्ट्र के खालसा कॉलेज से कला में स्नातक की पढ़ाई पूरी। डेजी के पिता का एक बिजनेसमैन थे। 2007 में दिल का दौरा पड़ने से उनकी मृत्यु हो गई। उनकी मां का नाम पल्लवी शाह है। उनकी एक बहन है जो दीपाली शाह है। ऐसी अफवाह थी कि Daisy Shah कोरियोग्राफर गणेश आचार्य को डेट कर रही है। डेजी ने गणेश के डांस ग्रुप में सहायक कोरियोग्राफर के रूप में काम किया। ऐसी अटकलें थी कि गणेश आचार्य ने उन्हें एक कार और एक आलीशान फ्लैट गिफ्ट किया है। हालांकि उन्होंने डेजी के साथ किसी भी रिश्ते से इनकार किया है और एक साक्षात्कार में खुलासा किया है, ये सच नहीं है। ये सच नहीं है। यहाँ तक कि जब वह हमारे साथ होती थी तो मेरा अपना समूह भी मुझे उसके बारे में चिढ़ाता था, लेकिन डेजी और मैं कभी रिलेशनशिप में नहीं थे। मैं शादीशुदा होकर खुश हूँ। ऐसी अफवाह थी कि डेजी शाह ने सलमान खान को गुपचुप तरीके से डेट किया था। सलमान ने उन्हें पहली बार तब देखा जब वह साउथ अफ्रीका में बॉलीवुड फिल्म मैंने प्यार क्यों किया के लिए गणेश आचार्य को असिस्ट कर रही थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक सलमान ने डेजी को एक बेहतरीन कार गिफ्ट की थी। डेजी शाह ने 2011 में कन्नड़ा फिल्म बॉडीगार्ड से अभियान की शुरुआत की, जिसमें उन्होंने अम्मू की भूमिका निभाई। उसी वर्ष उन्हें कन्नड़ा फिल्म भद्रा में दिखाया गया था, जिसमें उन्होंने काव्या का किरदार निभाया था। 2013 में वह कन्नड़ा फिल्म गाजिंद्र में नजर आई। डेजी ने 2014 में जय हो से बॉलीवुड में डेब्यू किया, जिसमें उन्होंने सलमान खान के साथ रिंकी शाह की भूमिका निभाई। उसी वर्ष उन्होंने कन्नड़ा हॉरर फिल्म आक्रमण में निरीक्षा की भूमिका निभाई, जो थ्री डी प्रारूप में बनने वाली पहली कन्नड़ा हॉरर फिल्म थी। 2015 में Daisy Bollywood film hate story three में काया शर्मा के रूप में दिखाई दी। 2018 में डेजी ने बॉलीवुड फिल्म रेस थ्री में साजना सिंह की भूमिका निभाई। 2019 में डेजी ने फिल्म गुजरात ग्यारह से अपना गुजराती डेब्यू किया, जिसमें उन्होंने एक समय इंस्पेक्टर दिव्या चौहान की भूमिका निभाई। डेजी शाह ने अपने करियर की शुरुआत गणेश आचार्य की मंडली में एक नर्तकी के रूप में की थी। उन्होंने लगभग चार वर्षों तक उनके समूह में एक नर्तकी के रूप में प्रदर्शन किया और बाद में वह उनकी सहायक कोरियोग्राफर बन गई। डेजी कुछ बॉलीवुड गानों में बैकग्राउंड डांसर के रूप में दिखाई दी, जैसे फिल्म तेरे नाम से लगी जाना, फिल्म हमको दीवाना कर गए से और रॉकस्टार संजय दत्त के साथ थोड़ी सी पी ली है और फिल्म डिपार्टमेंट और खुद कसम ने ली लोमड़ी।
मेम साहब गैस खत्म हो गया।
2022 में डेजी शाह इंदिरा गैस के एक व्यवसायिक विज्ञापन में दिखाई दी। डेजी शाह ने कुछ संगीत वीडियो में अभियान किया है, जैसे ताहा शाह अभिनीत एक वारी असीम रियाज के साथ जुदा हो जाए और धीरज कपूर अभिजीत अफगाना। डेजी शाह पर भोजपुरी अभिनेता सत्येंद्र सिंह ने हत्या के प्रयास का आरोप लगाया था। उन्हें डेजी शाह, गणेश आचार्य, रजनीश दुग्गल और तमिल फिल्म सोडा के अठारह अन्य क्रू सदस्यों के खिलाफ हत्या का प्रयास का मामला दर्ज किया गया था। सत्येंद्र सिंह ने डेजी पर आरोप लगाया कि उन्होंने उन्हें फिल्म में रिप्लेस कर दिया क्योंकि वह एक मशहूर स्टार के साथ काम करना चाहती थी। उन्होंने दावा किया कि घर वापस लौटते समय वह सड़क दुर्घटना का शिकार हो गए। उनके मुताबिक यह महज एक हादसा नहीं था, यह उनकी हत्या की योजनाबद्ध कोशिश थी। डेजी शाह ने सोशल मीडिया पर अफगाना अमेरिकी उपन्यासकार खालिद होसैनी के उपन्यास अ थाउजेंड स्टेपल्स संन्यासी के साथ अपनी तस्वीरें साझा की। उन्होंने अपनी पोस्ट को कैप्शन दिया, बस मुस्कुराया क्योंकि यह काम करता है। इस पोस्ट की लोगों ने आलोचना की क्योंकि उपन्यास पढ़ते समय वह मुस्कुराती हुई दिखाई दे रही थी, जो कि अनुचित था क्योंकि उपन्यास एक लड़की मरियम के बारे में है जिसने बहुत दुखद बचपन का सामना किया और यहाँ तक कि अपनी शादी में दुर्व्यवहार का भी सामना किया। बाद में उन्होंने पोस्ट हटा लिया और इसके लिए माफ़ी मांगी। 2015 में उन्होंने ईटीसी बॉलीवुड बिजनेस अवार्ड में जय हो के लिए सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली डेब्यू अभिनेत्री का पुरस्कार जीता। डेजी ने अपनी दाहिनी बाहें पर एक टैटू गुदवाया है जो संस्कृत भाषा में लिखा है और इसका अर्थ है, मेरी माँ और पिता मेरे भगवान है। उसने अपनी पीठ के निचले हिस्से पर एक टैटू गुदवाया है। डेजी शाह के पास मर्सिडीज जीएलसी दो सौ बीस कार है। डेजी एक फिटनेस उत्साही है और वह नियमित रूप से योग सभा करती है। डेजी जब दसवीं कक्षा में पढ़ रही थी तब उन्होंने मुंबई के एक स्थानीय मॉल में मिस डोंबिवली प्रतियोगिता में मिस फोटोजेनिक का खिताब जीता था। डेजी शाह ने बॉलीवुड फिल्म रेस में असिस्टेंट डांसर के तौर पर काम किया था। डेजी शाह का एक स्व शिक्षक यूट्यूब चैनल है जहां वह अपने वर्कआउट शासन, यात्रा ब्लॉग, डांस शॉट और खाना पकाने का व्यंजनों के वीडियो पोस्ट करती है। डेजी शाह को फिल्म फेयर, फैबलुक फेस्टिवल और फिटलुक जैसी कई प्रतियोगिता के कवर पर दिखाया गया है। डेजी ने अपनी फिल्म रेस थ्री के लिए किक बॉक्सिंग की ज़बरदस्त ट्रेनिंग ली है। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा, फिल्म में एक्शन सीक्वल है और किक बॉक्सिंग में मेरे प्रशिक्षण ने वास्तव में अच्छा रिफ्लेक्स हासिल करने में मदद की। मैंने एक साल पहले किक बॉक्सिंग में अपना प्रशिक्षण शुरू किया क्योंकि मैं इसे सीखना चाहता था। आखिरकार इससे मुझे फिल्म में चीज़ें सही करने में मदद मिली। डेजी को उसके दोस्त और परिवार वाले प्यार से डीजी नाम से बुलाते हैं। डेजी अन्य अभिनेत्रियों के साथ सलमान खान के नृत्य में द बैंग टूर नामक का कॉन्सर्ट टूर का एक प्रमुख हिस्सा है। डेजी अपने बचपन के दिनों में हमेशा एयर होस्टेस बनने का सपना देखती थी। डेजी को बॉडीगार्ड में करीना कपूर की सबसे अच्छी दोस्त की भूमिका निभाने की पेशकश की गई थी, लेकिन यह भूमिका उन्हें उत्साहित नहीं कर पाई। कथित तौर पर फिल्म को ना कहने के फैसले से सलमान खान नाराज और चिढ़ गए। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा, मुझे जिस भूमिका को निभाने की पेशकश की गई थी मैं उसमें आश्वस्त नहीं था। मैं एक साउथ फिल्म की शूटिंग कर रहा था और तारीखें भी एक समय थी। मैं उस प्रोजेक्ट को रोक नहीं सकती थी। मुझे एक चीज पर ध्यान केंद्रित करना था। मैंने साउथ फिल्म करना चुना, उसने कहा। लैक्मे फैशन वीक 2017 में अमित जीटी और लैक्मे फैशन वीक 2019 में कंचन मोरे जैसे कुछ डिजाइनरों के लिए रैंप वॉक किया है। मई 2018 में मुंबई पुलिस ने साइबर सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए ट्वीट किया, जो बॉलीवुड फिल्म रेस थ्री अभिनेत्री डेजी शाह के वायरल डायलॉग हमारा व्यवसाय हमारा व्यवसाय है, आपका कोई व्यवसाय नहीं से प्रेरित था। यह सुनिश्चित करने के लिए अपने डेटा का ध्यान रखें कि रेस ऑफ सेफ्टी में आपको हराने के लिए कोई इसका फायदा न उठा ले।